जल्दी कीजिए, वो करन कपूर का अपरन कर वाइट वैन में ले जा रहे हैं, बस अभी ही निकले हैं। वेटर होटल के बाहर खड़े शिखर को बोलता है, शिखर हडबणाहट में कहता है, जोसेफ को बोला अपनी कार की चावी दे जल्दी। वेटर पलट कर बोलता है, सर ये रहे मेरी स्कूटी की चावी, कई वो भाग न जाए। और तुरंत अपनी जेब से चावी निकाल कर शिखर के हाथ में थमा देता है, शिखर अपना फोन खोलता है, सबसे उपर शीना का ही नंबर होता है, बिना सोचे उसे एक संदेश भेज हैं, शिखर को सामने रास्ते पर सिगनल के पास खड़ी वाइट वैन दिखती है, सिगनल हरा होता है और वाइट वैन तेज रफतार से भागना शुरू कर देती है, शिखर भी उसके पीछे उतनी ही तेज रफतार से पीछा करना शुरू कर देता है, वैन जंगल वाले रास चुप कर कुछ लोगों को गोदाम में एक बड़ी सी बोरी के साथ जाता हुआ देखते हैं। उन्हें हाथ में लकडी लिए खड़ा दिखता है। शिकर के आखों के आगे अंधेरा चाने लगता है। और देखते ही देखते वो बेहोश हो जाता है। शिकर का हैं? सब उसे ही ढून रहे हैं। शीना अपने फोन में आया शिकर का संदेश दिखाते हुए सारी बाते बताती है। थोड़ी देर बाद बात करते करते सब के मन में एक ही खयाल आता है। जोरवी आवाज देते हुए बोलता है। कहीं शिकर को? जोसेफ जैसे ही ये बात सुनता है यहां से भागता हुआ होटल के सिक्योरिटी रूम की तरफ जाता है। बागी सब भी जोसेफ को ऐसे भागता देख उसके पीछे भागते हैं। सेक्योरिटी रूम में जोसफ की आदेश पर स्टाफ उसे होटल के बाहर का CCTV फोटेज दिखाता है जिसे देख सब का शक पक्का हो जाता है कि शिखर किसी मुसीबत में हैं और सब इस बात पर चर्चा शुरू कर देते हैं कि अब आगी क्या करना चाहिए अनन्या सबसे पहले प्रस्ताव रखती है हमें तुरंट पुलिस में जाना चाहिए मेरे पापा के कुछ पहचान वाले ऑफिसर से बात कर सकती हूँ मैं शीना को अपना पुलिस के साथ हुआ हादसा याद आता है उसका शहर के पुलिस से भरोजा उट चुका है उसे पता है कि पुलिस के पास गई तो बहुत देर हो जाएगी शिखर को ढूणने में और सुझाव को ठुकराते हुए शीना अपना सुझाव देती है हमें खुछ शिखर को ढूणना चाहिए अगर पुलिस के भरों से बैठे रहे तो शिखर को कुछ हो न जाए अनन्या और शीना दोनों एक दूसरे की बात मानने को राजी नहीं रवी शीना का पक्ष लेता है तो जोसफ को अनन्या अपने साथ आने को बोलती है और वो मना नहीं कर पात और दोनों दो अलग टीम में अपने आपको बाटते हुए शिखर का पता लगाने निकलते हैं इदर बिहोश पड़े शिखर की आँखे खुलती है वो अपने हाथ पाव हिलाने की कोशश कर ही रहा होता है कि उसे महसूस होता है कि उसके हाथ पाव किसी ने रसियों से कसकर बांध रखें। करना चाहते हैं ये मेरे साथ, मुझे जल से जल यहां से निकलना होगा। शिकर को पास ही में पड़ी, जमीन पर एक वाइन की बोटल को देख कर खयाल आता है। और वो बड़ी मुश्कल से वहीं पड़ी एक दरी में उस वाइन की बोटल को लपेटते हुए बिना आवाज के उसे तोड़ देता है। थोड़ी देर में अपने हाथ और पाव की रसिया काट कर शिकर आजाद हो जाता है। आजाद तो हो गया, मगर भागे तो भागे कैसे। यही सोचते हुए शिकर अपना दिमाग दोड़ा रहा था। एक रास्ता तो उसके सामने नजर आ रहा था। बड़ी सी खड़की जिसे खोल कर वो भाग सकता था। मगर यह रास्ता किसी काम का नहीं था। अगर इस खड़की से भाग भी गया तो सामने लंबा जंगल है और इससे पहले मैं जंगल पार कर जाओं यह गुंडे मुझे ढूंडते हुए पकड़ी लेंगे। तब ही उसकी नजर नीचे गिरी हुई वाइन पर जाती है जो धीरे धीरे जमीन के अंदर बहती जा रही थी। शिकर जैसे ही अच्छे से जुक कर देखता है उसे यहां से बच निकलने का रास्ता मिलता है। बगल वाले कमरे में बैठे गुंडे थोड़ी देर बाद शिकर का हाल जानने कमरे की ओर बढ़ते हैं। और जैसे ही कमरे का दरवाजा खोलते हैं, चौंक जाते हैं। जिस कमरेवनों ने शिकर को बंद कर रखा था वो कमरा अब खाली था और इसकी वो बड़ी सी खिड़की खुली हुई थी ये देखते ही उन गुंडों में से गुंडा चिला पड़ता है बाकियों को ये बताते हुए कि शिकर भाग गया है और देखते ही देखते वहाँ बैठे सभी गुंडे निकल पड़ते हैं जंगल की तरफ शिकर की तलाश में जैसे वो गोदाम खाली होता है तभी शिकर जो कि वहीं पर होता है जो कि वहाँ की नीचे के स्टोरेज रूम में चुप गया था दरवाजा खोलता है और स्टोरेज रूम से बाहर निकलता है समाई रहते हैं शिकर ने वाइन को नीचे गिटते देखकर वहां के कमरे के नीचे वाले स्टोरेज रूम का पता लगा लिया था अभी मुसीवट टली नहीं है इससे पहले कि वो वापस आए मुझे यहां से निकलने का रास्ता ढूंडना होगा और हो सके तो ये भी पता लगाना है कि इन सब के पीछे किसका हाथ है और शिकर उस गोदान की परताल में लग जाता है वहीं डेस्क और उसके कुरेदान में सुराग ढूंडने लगता है तब ही उसके हाथ एक कार्ड लिखता है इस पर लिखा नाम देखकर उसकी आँखें बड़ी हो जाती है उसी वक्त उसके पीछे से एक पिस्तॉल आकर उसकी कनपटी पर लगती है शिकर पीछे मुडता है और कार्ड पर लिखा नाम सामने वाले को देखते हुए पढ़ता है मिस्टर ओबिरोई कुछी समय में शिकर फिर से रस्यों से बंदा हुआ कुर्सी पर बैठा था और कुछ गुंडों के साथ उसके सामने पिस्तॉल ताने खड़े थे मिस्टर ओबिरोई इस दुनिया में मुझे सबसे प्यारा है मेरा अपना खमंड और इस्द और तुने दुनों को ही मुझे से चीनने की कोशिश की ऐसे कैसे जाने देता इस बात को मिस्टर ओबिरोई दाड़ते हुए बोलते हैं शिकर के पास कोई जवाब नहीं था उसे ये भी पता था कि मिस्टर ओबिरोई ने उसका फैसला अपने मन में कर रखा है उनसे बहस करके कोई फाइदा नहीं है शिकर सर जुकाए अपने उस पैसले का इंतजार कर रहा था वैसे एक रास्ता है तेरे बचने का ओबिरोई हसते हुए बोलता है शिकर सर उठा कर ओबिरोई की तरफ देखता है और अपनी इज़्जत उसके सामने ना गिराते हुए शिकर बोलता है अभी भी वक्त है अगर तू मेरे जूते पर अपना नाक रगड ले तो बाफ कर दूँगा तुझे ओबिरोई ये सुनकर अपना मुग का कोना सिकोड की बोलता है हिम्मत तो देखो इस पिद्दी की जुकने को राजी ही नहीं लगता है इसे अपने तरीके से ही समझाना होगा ये बोलकर अभी रॉई अपनी कुर्सी से खड़ा होकर शिकर पर अपनी पिस्टॉल वापस तान लेता है मौत को अपने सामने देख कर शिकर की सांसे फूलने लगती है उसे अपनी बहादूरी से ओविरॉय को दिये जवाब पे पच्चतावा हो रहा था अपने माथे पर शिकन लिये शिकर अपनी आखें बंद करता है उविरॉय का हाथ पिस्टॉल का ट्रिगर दबाने ही वाला होता है कि अचानक से उसे एक फोन आता है एश शांत कमरे में उविरॉय के फोन की घंटी बजे जा रही थी और हार मानकर उविरॉय ने भी अपना फोन उठा लिया फोन के दूसरी ओर से कोई कहता है अबर माफी चाते हो तो अभी के अभी अपनी सारी संपत्ती शिखर के नाम कर दो ये सुनकर मिस्टर उविरॉय भी दंग रह जाता है आखिर किसको पता लग गया कि शिखर यही है और तुरंत फोन काट शिखर पर गोली चलाने ही वाला होता है कि अचानक से वहां खड़े सभी गुंडों को भी फोन पर एक संदेश आता है संदेश को देख पहले एक गुंडा अपनी बंदूग निकालते हुए उविरॉय की ओर तान लेता है और देखते ही देखते वहां खड़े सभी गुंडे उबिरॉय पर बंदूग ताने खड़े थे ये सब क्या हो रहा है? ये सब मेरी जगह उबिरॉय पर बंदूग तान क्यों खड़े है? और अब तक का सारा उधार तुरंत चुकाने को बोला है, उसका फोन फिर से बजने लगता है, डरते डरते जैसे ही ओविरॉय अपना फोन कान से लगाता है, दूसरी ओर से आवाज आती है, बस थोड़े से पैसो के बदले तुमारे आदमी तुमारे खिलाफ हो गए, अब समझ आ रहा था कि वो अब तक जिन्दा कैसे है, अपनी गलती का ऐसास करते हुए उबिरॉय शिखर के पाउं पर पढ़ जाता है, और अपना नाक रगडने नीचे जुग जाता है, शिखर की रसियां खुलने का आदेश देते हुए, उबिरॉय को अपने सामने जमीन पर लेटी बच्चों की तरह रोते और भीख मांगते देख कर शिखर को समझ आ गया था कि उबिरॉय को उसकी सीख मिल चुकी है, अब वो उसे जिंदगी भर परिशान नहीं करेगा, और शिखर बिना एक बार भी जमीन पर पड़े उबिरॉय जो गिडगडा रहा था उसकी त लेटी रूम में शिखर को ढूंडने की यूजना बना ही रहे होते हैं कि तभी शीना की मन में एक तरीका आता है, उसे वो रवी से साजा करते हुए बोलती है, क्यो ना हम सीसी टीवी से गाड़ी का नंबर दीख, आस-पास के इलाके में चानबीन करने की कोशिश करें, इस शीना को सामने सीसी टीवी में शिखर होटल की तरफ चल के आता देखता है, नीचे अनन्या और जोसेफ पुलिस स्टेशन जाने के लिए निकल ही रहे होते हैं कि उन्हें सामने से शिखर देखता है, इतने में शीना और रवी भी नीचे आ जाते हैं, अनन्या मौका देखक शिखर भाग कर जाती है और शिखर से लिपट जाती है शिखर भी शीना की ओर देखते हुए अनन्या को अपने गली से लगा लेता है शीना का भी मन तो हो ही रहा था कि जाकर शिखर से लिपट जाए मगर उसने जो वादा अनन्या से किया था उससे अब वो पीछे नहीं हट स सर हलाते हुए बोलता है हमेशा ऐसे मौके पर ही मजाग सूचता है तुझे शीना शिकर को सही सलामत देख यहां से जाने लगती है और जैसे शीना यहां से जाती है शिकर भी अनन्या को दूर कर वहां से जाने लगता है कि देखकर अनन्या को समझ आ गया था पर पिस्तॉल तान कोई खड़ा था और वस पल भर में उसकी जान जाने ही वाली थी। ये बात उसे सता रही है कि मौत कितनी बार उसे आकर गई है। इसी बारे में सोचते सोचते उसका हाथ कापने लगता है। उसकी सांस ये पहले जैसे फूलने लगती है। उसे समझ नहीं आ रहा कि क्या करेगा। शिकर सोचता है कई मुझे चिंता का दौरा तो नहीं आ रहा। अब क्या होगा शिकर का। क्या है अनन्या का अगला कदम शिखर को फसाने के लिए, क्या शिखर को अनन्या का असली चेहरा पता लग पाएगा, या वो फस जाएगा अनन्या के जानवे।